सनावत शेतरे के ग्राम, खनगाओं और खेडी ग्राम के बीच बाकूर नदी पर पूल निर्मान की वर्षों से चली आ रही मांग पूरी नहीं होने पर अब शाशन प्रसासन के साथ ग्रामिनों का विधायक के खिलाब गुस्दा फुटने लगा है गुरुवार को दोनों गाओं के ग्रामिन पैदल मार्च करते हुए सनावत पहुचे यहां विधायक सचिन बिरला के खिलाब कार्या लेके बहार पर दर्शन करते हुए विधायक जूटा है के नारे लगाए इसके अलावा थाने पर भी विधायक के खिलाब जूटा आश्वर्शन देने पर F.I.R. दर्श करने की अरजी दी ग्रामिनों ने बताये कि दो माह पहले ग्रामिनों के चल रहे अंशन को तुड़वाते हुए विधायक ने लिखित में आश्वर्शन दिया था कि बाकूर नदी पर पूल सहीत इंदोर इच्छापूर नेशनल हाइवे से ग्राम तक पहुशने वाली सड़क का निर्मान कारे कराये जाएगा लेकिन दोनों मांगो में से एक का भी काम शुरू नहीं हुआ है ग्रामेंड पूल निर्मान की मांग को लेकर कई बार आंदोलन कर चुके हैं ग्रामेंडों ने चेतावनी दी है कि यदि निर्मान कारे नहीं हुआ तो भविश में उग्र आंदोलन का बात दिहूंगे ब्यूरो रिपोर्ट खरगोन आज ग्राम खंगाओ एवं खेडी की जायज मांगो को लेकर के सनावद में पेदल मार्च निकाला गया जो की ग्राम खंगाओ से लेकर सनावद नकर विदायक कारे ले तक आविजित किया गया था इस पेदल मार्च में समस्ता ग्राम वसी एवं हमारे अंदोलन के समर्थक सभी उपरचित रहे यह अंदोलन इसलिए किया गया था क्योंकि पिछले दो महा पूर्व विधायक बड़वा ने यह अस्वाशन दिया था कि दो महा के भीतर आपके गाव में सड़क तता पूल का सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले कर दो कर दो